बेलकम टू नेक्स एक जाम आज है 24 सितंबर 2022 और 24 सितंबर 2022 से करेंट फेस के जितने भी इंपोर्टेंट कुश्यन मन सकते हैं सारे में इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हर कुश्यन से रेलेटेड इंपोर्टेंट फेक्ट भी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा टेलेग्राम गुरूप से भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलेग्राम गुरूप पर आपको सारी पीडियाप एक साथ मिल जाएंगी और टेलेग्राम गुरूप पर लिंक मैंने इस वीडियो के डिसकस में दे दिया है तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलेग्राम गुरूप चोइन कर सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहला कुशिन है, हाली में अंतरास्टी सांकेतिक भासा दिवस कब मनाया गया है, तो अभी 23 सितंबर को अंतरास्टी सांकेतिक भासा दिवस मनाया गया, तो इस कुशिन का बे आप्शन सही है, सांकेतिक भासा यानि की साइ तो sign language के बारे में जागुटता बढ़ाने और सांकेतिक भासा को मजबूत बनाने के लिए हर साल 23 सितंबर को अंतरास्थी सांकेतिक भासा तिवस मनाया जाता है। तो अंतरास्थी सांकेतिक भासा तिवस यह हर साल 23 सितंबर को मनाया जाता है। आसमान के लिए अंतरास्थी स्वच बायू दिवस मनाया जाता है। और 11 सितंबर को ही रास्थी वन सहीद दिवस मनाया जाता है। 17 सितंबर को 200 रोगी सुरक्षा दिवस और अंतरास्थी लाल पांडा दिवस मनाया जाता है। लगते हैं 40 या लाइक का। तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है। तब आप इस वीडियो को लाइक और सिर जरू किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लेक टारगेट फिक्स करो। चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर। सबसे पहले अपने लेक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचेब करने में लगा दो आपकी लाइफ ऑटमेटिकली अच्छी हो जाएगी हाली में उपराष्ट पती जगदीब धनकड ने लोक मंतन कारिकरम के तेसरे संस्क्रड का उदगाटन कहां किया है तो हमारे प्रजैन टेम पे उपराष्ट पती हैं जगदीब धनकड इनोंने अभी गुहाटी में लोक मंतन कारिकरम के तेसरे संस्क्रड का उदगाटन किया ह तो इस question का say options है ये एक तेन दिवसी आयोजन है इस आयोजन में चर्चा, सेमिनार, सांस्क्रितिक कारिकरम और प्रदरसनिया होंगी नए question है हाले में कौन से राज सरकार नबजात बच्चों की मौत को रोकने के लिए portable उपकरड सांस का उप्योग करेगी तो अभी असम सरकार जो newborn बच्चे हैं उनकी जो death हो जाती है उसको रोकने के लिए एक portable device जिसका नाम है सांस इसका उप्योग करेगी तो इस question का बे options है अब सांस ये एक air pressure machine है इसका उप्योग new born child के लिए किया जाएगा जैसे hospital में तो बच्चों को oxygen मिलती रहती है लेकिन सफोज वो एक जगे से दूसरी जगे जब जा रहे हैं तो उनको उस time भी जो oxygen चाहिए वो इस device से आसानी से मिल जाएगी अब असम तो ये है map में असम असम की capital क्या है this board असम की chief minister कौन है हिमंता विश्व सर्मा और असम की governor कौन है चगदीश मुखी अबी असम राजी सरकार ने बिद्यारत school on Wales परयोजना शुरू की पबन कुमार बोर्ठाकोर ये असम के मुख के सचिब नियुक्त हुए है असम के मुख्यमंत्री ने 1000 model आंगरवाडी केंद्रों का सुबारम किया है दूसा बारशिक अंतरास्री रेंजर पूरुसकर 22 ये औरंग नेशनल पार्क को मिला है औरंग नेशनल पार्क ये असम में हैं अच्छा असम में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? काजी रंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिबरू सैकोबा, राय मोना और देहिंग पठकाई नेशनल पार्क हैं। हाली में चेन नई ओपन 2022 का खिताब किस ने जीता है? तो अभी लिंडा फुर विर्टोबा ने चेन नई ओपन 2022 का खिताब जीता है। तो इस कुशन का से ओप्सन से हैं। आप इमेज में देखिए। यह हैं सत्रे बरसी चैक टैनिस की लाड़ी लिंडा फुर विर्टोबा इन्होंने अभी पुलेंड की मेगडा लिनेटे को हरा कर ये चेन नई ओपन 2022 का खिताब जीता है। ने चेन ने हाली में कौन सा राज अपनी स्वैम की स्वास्ते भीमा योजना CMHIS शुरू करेगा। तो अभी नागालेंड अपनी खुद की स्वास्ते भीमा योजना CMHIS शुरू करेगा। तो इसको शिन का बे ऑप्सन सही है। अच्छा इस खुद की स्वास्ते भीमा योजना को सुरू करने का परपज क्या है। तो राज जी के सब्वी वास्तविक नागरिकों के लिए अस्पताल की देखवाल पर होने वाले खर्च को कम करना इसका मैन परप ही। नए क्यूशन है। हाली में चर्चा में रहा मून लाइटिंग के शेत्र से संबंदित है। तो मून लाइटिंग टर्म अभी यह बहुत जार चर्चा में रहा है। यह रोजगार से संबंदित है। तो इस कुश्चिन का ए अप्सन सही है। अब मून लाइटिंग यह अब moon lighting क्या है, ये जो 300 कर्मचारी निकाले गए हैं, ये विप प्रो के लिए भी काम कर रहे थे, और विप प्रो की जो कम्टेटर कमपनियां हैं, उन के लिए v align प्री आफिक्शा अवं सब ब प्रो सब है को था ईनकी प्र ऐसे दिक्शाथी। बिप्रो का जो confidential data है, बिप्रो की जो confidential information है, वो लेक होने का chance था, और बिप्रो के लिए ये employee उतने efficiency से काम नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि ये पहले तो बिप्रो के लिए काम करते थे, फिर पार्ट टाइम में ये उसकी competitor company के लिए काम करते थे, तो कहीं ने कहीं इनकी efficiency पे भी फर्क पड़ता था, इसलिए बिप्रो ने इन 300 कर्मचारियों को निकाला है, और ये इस तरह का काम कर रहे थे, कि competitor कमपनियों के लिए काम कर रहे थे, तो इसलिए ये term बनी moon lighting, तो ये है moon lighting, ये रोजखार से समन्दित है, अब बिप्रो, तो बिप्रो की स्तापना कब होई 1945 में, बिप्रो का headquarter कहां पर है, बैंगलूरू में, और बिप्रो के present time पर chairman कौन है, रिसद्द प्रेम जी, कौन है, रिसद्द प्रेम जी, अच्छा बिप्रो के present time पर CEO कौन है, theory de la porte, कौन है, theory de la porte, next question है, हाली में max life insurance company ने, किसे अपना brand master बनाया है, तो क्रिकेटर रोहित सर्मा और इनकी पतनी, रितिका सजदे को, max life insurance ने, अपना brand master बनाया है, तो इस question का, say option सही है, उप्रेयोक्त दोनों, आप image में देखिए, ये हैं, रोहित सर्मा और उनकी wife, इन दोनों को ही, max life insurance company ने, अपना brand master बनाया है, अब brand master की बात है, तो अभी UAE की प्रमुख स्वा आस्ते सेवा company, वुर्जील होल्डेंग्स ने, सारुक खान को अपना brand master बनाया, नौइज ने अपनी नई smart watch के लिए, बाणी कपूर को brand master बनाया, फैन कोड ने नया brand master बनाया है, रवी सास्तरी को, पोकरवाजी.com ने साहित कपूर को अपना brand master बनाया, गरोड एरोस्पेस ने अपना brand master MS दोनी को बनाया, एंडो UK culture platform ने अपना brand master AR रहमान को बनाया, टाइटन रागा इसने आलिया भट को अपना brand master बनाया, और आयर्विद परसनल केर ब्रांड मेडिमिक्स ने, कैटरिना कैफ को अपना brand master बनाया, ये अभी recent brand master बनाया है, ये आपको याद रखने next question है, हाली में किस राज सरकार ने मबेसी नियंत्रण बिध्यक को बापस लेने का नेडलिया है, तो मबेसी नियंत्रण बिध्यक ये पांच मन्त पहले गुजरात की बिधान सबा में पारित हुआ था, अब गुजरा सरकार ने इसे बापस लेने का नेडलिया है, तो इस question क इस सी नियंत्र्ड विध्यक तो अब लिया है अब गुज्रात की निट्र बिधान सेलायए अभी के मुख्यमत्री ने इफքो नै यूंडीया चिड़काव Its की सुरू आपकी सब्सिडी के साथ सेमी कंडुक्टर नेति सुरू करने वाला पहला राजी गुजरात बना गुजरात पूरिस की ए एफाइयर पडाली का उद्गाटन ग्रह मंत्री अमित्सा ने किया और चत्तेश में राश्टी खेल 2022 की मेजवानी गुजरात ने की अच्छ आप गुजरात के बारे में आत रखिए ने क्युशन है हाली में भारती युवाओं को प्रसिच्चित करने के लिए इसकिल इंडिया ने किसके साथ साज़दारी की है तो अभी भारती युवाओं को प्रसिच्चित करने के लिए इसकिल इंडिया ने सैमसंग के साथ जेन टेम पे चेरिमन कौन है ली जय यॉंग और ली जईिवंग कौन है ली जय यॉंग को नेक्ष विशन क्या एंडियन औलंपिक अशोसिजिह्जन के सम्मीदान में संसुधन के लिए नियुक्त किया तो इस कुशिन का बे आपसंस है अब इंडियन ओलंपिक असोसियेशन इसकी स्तापना कब हुई थी 1927 में इसका हेड़कॉर्टर कहां पर है न्यू डेली में और इसके प्रजैन टेम पर सेक्रेटी जर्नल कौन है राजीब महता कौन है राजीब महता नैशुशन है हाली में केसराजी की बिधानसवा में महिला बिधायकों के लिए एक दिन आरक्षित किया गया तो अभी उत्तरपदेश की बिधानसवा में 22 सितंबर का दिन महिला बिधायकों के लिए आरक्षित किया गया है इस दिन बिधानसवा के सत्र में सिर्फ महिला बिधायकों ने अपने प्रस्ण पूछे और महिला बिधायकों नहीं उनके जबाब दिये तो इस question का say options है यह उत्तरपदेश की बिदान सबा में ऐसा पहली बार हुआ है आपको पता है उत्तरपदेश की बिदान सबा में 403 सदस हैं यानि कि 403 बिदायक हैं जिसमें से 47 महिला बिदायक हैं कितनी 47 और 47 महिला बिदायक में 22 महिला बिदायक पहली बार चुन के गई है अब उत्तरप्रदेश तो ये है मैप में उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश की केपिटल क्या है लखनव और लखनव किस नदी की किनारिश्थित है गोमते नदी किनारिश्थित है उत्तरप्रदेश की चीपनिष्टर है योगी आलतनात उत्तर प्रदेश की गवर्नर है आनंदी बेन पटेल, उत्तर प्रदेश का राज की पसू है बारे सिंगा, राज की पच्छी है सारास्या क्रोच, राज की पुस्प है पलास और राज की ब्रच है असोक का ब्रच अभी उत्तर प्रदेश के बाराणसी सहर को पहली S.E.O. परेटन और सांस्कृतिक राजणानी कोशित किया गया फास्ट ट्रेक कोट में पैंडिंग केसिस के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है बारत का पहला नाइट सफारी और जैब विवित्ता पार्क लखनों में बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश सरकार ने अभहत सराप और नसीली दवाओं के ब्यापार के लिए एंटी नार्कोटिक्स फोर्स का गठन किया है अच्छा उत्तर प्रदेश में दुद्वा नेसनल पार्क है कतर्निया अगाट वाइललेफ सेंचुरी है और पेली भी टाइगर रिजर्व है ने क्यूशन है हाली में बर्स 2023 के ब्रिक्स सिकर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा तो बर्स 2023 के ब्रिक्स सिकर सम्मेलन की अध्यक्षता साउथ अफ्रीका करेगा तो इस कुश्यन का पे आप्सन सही है अब साउथ अफ्रीका तो ये है मैप में साउथ अफ्रीका साउथ अफ्रीका की तेन कैपिटल है कैप टाउन लाइसलेटिव कैपिटल है Pretoria Executive Capital है और Bloem Pontein Judicial Capital है South Africa की currency क्या है? South African rent और South Africa की present time पे President कौन है? Cyril Ramaphoshah ने क्यूशन है हाली में केंद सरकार ने किसे रास्टी सुसासन केंद के नए महानिदेशक के रूप में नामित किया है तो इसकुशन का A options है यह है यह है भारत लाल यह एक Retired I.S. अधिकारी है और यह गुजरात केडर के Retired I.S. अधिकारी है ने क्यूशन है हाली में बिस बैंक ने किस राज में स्वास्ते सिवाओं को बढ़ाने के लिए तो इसकुशन का A options है अचा गुजरात के बारे में तो अभी में आपको बता है बल्ड बैंक की स्तापना कब हुई थी 1944 में इसका हेड़कॉर्टर कहाँ पर है वासिंग्टन डीसी में और बल्ड बैंक के प्रजेंट टैम पर प्रेसिडेंट कौन है डेविड मालपाश ने शिशन है हाली में भारत और केस देश के कोस्ट गाड ने चेनदेश पर सयुक्त अभ्यास किया है तो अभी अपने देश भारत और Amérique की कोस्ट गाड ने चेनदेश तट पर एक exercise की है जिसका नाम है अभ्यास तो इस question का C options है ये अच्छा अभ्यास का नाम अभ्यास है आपको पता है इंडिया और अमेरिका की बीच में कौन-कौन सी defense exercise होती है कोप इंडिया, टाइगर, ट्रंफ, वज़प्रहार और युद्ध अभ्यास जिसमें से ये जो युद्ध अभ्यास exercise है आपको पता है ये defense exercise होती है इस defense exercise का नाम ही defense exercise है यानि कि इस युद्ध अभ्यास का नाम ही युद्ध अभ्यास है तो ये India और America के भीच होता है अबी ये चेनली तट पर हुआ है अच्छाए, India और America के भीच में बज़प रहार exercise भी अभी हुई थी ये कहा हुई थी? ये हिमाचर प्रदेश के बकलोह में होई थी अब लास्ट वीडियो के question का answer लास्ट वीडियो मैंने आप से question पुझा कि हाली में केस देश ने अपनी राजधानी का नाम बदल दिया है तो अभी कजाकस्तान ने अपनी राजधानी का नाम बदल दिया यानि कि इस question का C option सही था और लगबख सभी straightness का answer सही दिया mostly straightness के बारे में detail में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा question के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाली में पहली floating photo प्रदसनिक का उदगाटन कहां किया गया है चार option दिये गए हैं इन में से आपको अपना answer बताना है और इसके अलाबा हम हमारे Facebook page पर previous question daily post करते हैं तो आप Facebook पर next exam सर्च करके वारा Facebook page join कर सकते हैं क्योंकि previous year question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको अपने career से related भी कोई प्रॉलम है तो आप Instagram पर इंद्रे सर्च सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं अच्छा आज किस वीडियो का आप target जरू याद रखना आज किस वीडियो का target है 40 share like का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है helpful लगा है तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो और आपके पास जो भी study related WhatsApp और Facebook ग्रूप हैं उनमें आप इस वीडियो को share जर जरू कर लेजी आपको इस channel से निश्चित ही मदब मिलेगी जब आपसे subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon मन के आएगा आप उस bell icon पर जरू क्लिक कर लें जिससे के आपको daily morning में current interface की वीडियो मिलती रहे next exam all page video thanks for watching